हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग टू डी स्केच SolidWorks में करके देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ से न्यू में जाएंगे, पार्ट डिजाइन, ओके। यहाँ से आप पिक्चर दे सकते हैं, इसे हम टू डी स्केच करके देखते हैं तो कैसे होता है। तो सबसे पहले हम एक्सिस लाइन लेंगे। यहाँ से सबसे पहले एक प्लेन लेंगे, जो प्लेन लेना चाहते हैं, स्केच, और इसके बाद सेंटर लाइन यहाँ से लेंगे, ओके। यहाँ से एक सर्किल लेंगे, वन टू थ्री। सबसे पहले तीन सर्किल लेते हैं, centre circle, first, second, third. इसके बाद सबका डायमेंशन देंगे। तो फर्स्ट का डायमेंशन ट्वेंटी एट है, सेकंड का फोर्टी एट है और थर्ड का सेवेंटी है। तीनों का डायमेंशन, तीनों का डाया है तो डाया रखेंगे। फर्स्ट का आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या है, ट्वेंटी एट इंटर, सेकेंड का है फोर्टी एट इंटर और थर्ड का हम दे सकते हैं, इस तरह से भी दे सकते हैं। चलिए इसका हम रखेंगे सेवेंटी, ओके। अगर इस तरह से आप नहीं देखना चाहते हैं तो राइट क्लिक करेंगे और डिस्प्ले एज डायमीटर करेंगे तो इस तरह से ये चेंज हो जाएगा। रेडियस में देखना चाहते हैं रेडियस यहाँ से चेंज कर सकते हैं। चलिए तीनों ये डायमीटर में है। और अब हम क्या करेंगे, मिडिल सर्किल को कंस्ट्रक्शन में कन्वर्ट करना है। इसे सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करते ही इसके देखें हम इसे बंद करेंगे स्मार्ट डायमेंशन को और इसे क्लिक करेंगे। इसे क्लिक करते ही यहाँ पर फॉर कंस्ट्रक्शन है, इसे क्लिक करेंगे, यहाँ से ओके करेंगे। ये कंस्ट्रक्शन लाइन में ये कन्वर्ट हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे यहाँ पर आप ब्लैक कलर है, ब्लैक कलर का मतलब ये फुल्ली डिफाइंड है, ओके। यहाँ से भी आप देख सकते हैं, अगर यहाँ पर अंडर डिफाइंड ओवर डिफाइंड होता तो यहाँ पर ये कलर देखा था ओवर डिफाइंड के लिए और अंडर डिफाइंड के लिए अब ब्लू कलर देखा था, ओके। अब हम क्या करेंगे, एक यहाँ से एक सर्किल लेंगे, जिस सर्किल का डायमीटर है एट डाया है और ये टोटल सिक्स यहाँ से लेना है, तो सिक्स हमको सर्किल चाहिए जिसका डायमीटर एट हो। यहाँ से एक सर्किल लेंगे, इसके सेंटर से लेना है और इसका हम वैल्यू रखेंगे इसका एट डायमीटर है, इंटर। और इसे क्या करेंगे, यहाँ पर रोटेट करवाएंगे। तो यहाँ से हम पैटर्न इसका कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे लीनियर पैटर्न है, यहाँ से सर्कुलर स्केच पैटर्न लेंगे। किसको पैटर्न कराना है उसे हम सिलेक्ट करेंगे। उसे सिलेक्ट करते ही यहाँ पर आप देख सकते हैं फोर एंटिटीज यहाँ पर बाय डिफॉल्ट है। यहाँ पर मुझे सिक्स लेना है, यहाँ पे टोटल सिक्स है तो सिक्स हो गया। इसके बाद यहाँ पर ऑटोमेटिक सिक्स लेते ही यहाँ पर जो इसका एंगल है वो एंगल यहाँ से ऑटोमेटिक यहाँ पर बन गया है। और यहाँ पे कोई ऐसा चीज़ चेंज करने की ज़रूरत है नहीं। यहाँ पर ट्वेंटी एम एम है तो यहाँ पर आप देखेंगे ये आपको इसका लेंथ स्पेसिंग दिखा रहा है, तो स्पेसिंग इसका हम उतना ही रखेंगे जितना है ये। और बाकी सारी चीज़ थ्री सिक्सटी डिग्री के साथ ये है। और यहाँ पे डायरेक्ट ओके कर देंगे, ये मुझे सारे सर्किल यहाँ पर मिल गया। यहाँ पर आप देखेंगे ये सारे फुल्ली डिफाइंड है लेकिन ये अंडर डिफाइंड है। तो इसे क्या करेंगे, डायमेंशन देंगे। डायमेंशन में क्या करेंगे कि इसका जस्ट हम इसका और इसके साथ रेफरेंस के लिए इसे हम इंटर यानी इसका यूनिट दे देते हैं इसके साथ, फिर इसके बाद इसका और इस लेंथ के साथ दे देते हैं ये सर्किल और इसके साथ। स्मार्ट डायमेंशन में जाएंगे, इसके सेंटर क्लिक करेंगे और इस लाइन को रोक के इंटर कर देंगे। कोई यूनिट चेंज नहीं करना है। ये सिर्फ एक सर्किल को मैंने इसका रेफरेंस के लिए ये मैंने यूनिट दिया है, तो बाकी सारे सर्किल यहाँ पर फुली डिफाइंड हो गया है। तो इस तरह से हम इसे फुली डिफाइंड करेंगे। नेक्स्ट अब हम देखेंगे यहाँ पर सर्किल क्रिएट करेंगे, दो सर्किल क्रिएट करेंगे सबसे पहले। तो चलिए दो सर्किल यहाँ से क्रिएट करते हैं। एक सर्किल क्रिएट, ओके, दोनों का आप डायमेंशन रखेंगे। फर्स्ट का अगर आप डायमेंशन देखते हैं तो ये अठारह डाया है, तो सेकेंड का अगर आप देखते हैं तो ये अठारह रेडियस है। तो यहाँ पर आप अठारह देंगे, इंटर, इसे राइट क्लिक करेंगे, डिस्प्ले एज रेडियस करेंगे, नाइन है, इसे डबल क्लिक करेंगे, यहाँ पर अठारह देंगे, इंटर, यहाँ पर अठारह रेडियस ये सर्किल हमको मिल गया है। इसके बाद इस सर्किल का हमको डायमेंशन चाहिए, तो इसका डायमेंशन हम रखेंगे एटीन, इंटर। तो इसका डायमीटर मुझे एटीन मिल गया है, इसका रेडियस एटीन है। और इसे अब हम क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस अगर आप देखते हैं तो इस तरफ देख सकते हैं सेवेंटी टू है। चलिए इसका सेवेंटी टू हम डायमेंशन रखते हैं, इसका डिस्टेंस सेवेंटी टू इंटर। तो इसे नॉर्मल में पहले लाएंगे, इसे आप जूम इन जूम आउट भी कर सकते हैं यहाँ से। और अब हम क्या करेंगे, इसका डिस्टेंस भी मिल गया मुझे, और यहाँ से मुझे इसका tangent के साथ मुझे एक लाइन लेना है यहाँ से। चलिए सबसे पहले यहाँ से एक लाइन लेते हैं, उसके बाद इस तरफ एक लाइन लेते हैं, इसके साथ अटैच कर देते हैं। ओके, यहाँ पर मुझे लाइन मिल गया है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर एट are का आपको यहाँ पर फिलेट दिखता हुआ नजर आएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले फिलेट करते हैं इसको। यहाँ पर आप देखेंगे स्केच फिलेट है, इसे यूज करेंगे। इस दो लाइन को सिलेक्ट करेंगे, ये फिलेट हो चुका है। इसका जो वैल्यू रखना चाहते हैं आप यहाँ से रख सकते हैं। तो इसका वैल्यू आप देखेंगे तो यहाँ पर एट है, एट रेडियस है, एट रखेंगे और यहाँ से ओके कर देंगे। यह पार्ट मेरा कंप्लीट हो गया है। इसी तरह आप इसको फिलेट करेंगे यहाँ से, इसको इसके साथ। तो यहाँ पर से अगर हम लेते हैं तो यहाँ पर सिर्फ स्केच फिलेट होता है जो कि लाइन फिलेट के लिए यूज होता है, लेकिन यहाँ पर सर्किल एक लाइन है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, आर्क में जाएंगे और थ्री पॉइंट आर्क लेंगे। इसके बाद इसे सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से इस पॉइंट को सिलेक्ट करेंगे और इसे सिलेक्ट करेंगे। यहाँ से हम इस तरह से आर्क वैल्यू दे सकते हैं, जिसका हम यहाँ से डायमेंशन रख सकते हैं। ओके, यहाँ से ओके करते हैं और इसका स्मार्ट डायमेंशन में जाकर के इसका हम वैल्यू दे सकते हैं। इसका वैल्यू आप देख सकते हैं टेन रेडियस है, टेन देंगे और इंटर कर देंगे। तो इस तरह का मुझे इस तरफ ये मिल गया है। तो चलिए नेक्स्ट अब हम चलते हैं। मुझे अब नीचे एक लाइन स्केच करना है और इसके साथ ये एक फिलेट लगाना है। चलिए ऐसा हम करते हैं। यहाँ से मैंने इसके सेंटर के साथ एक लाइन ड्रॉ किया है। अगर आप देखेंगे तो जिसका डिस्टेंस, इसे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर horizontal का यहाँ पर वैल्यू देख सकते हैं, यहाँ से horizontal अगर नहीं होता है तो, और ओके करेंगे ये। इसके बाद यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस आप देखेंगे तो यहाँ पर थर्टी दिखा रहा है, तो चलिए इसका वैल्यू हम थर्टी देखते हैं। इसे इस लाइन को सिलेक्ट करेंगे, इसका वैल्यू थर्टी है, इंटर। देख सकते हैं ये थर्टी के डिस्टेंस पे ये बन चुका है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर से फिर एक आर्क लेंगे इस तरह से, तो थ्री पॉइंट आर्क लेंगे, जो कि इसे सिलेक्ट करेंगे और इस पॉइंट को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे इसका वैल्यू रखना चाहे तो इसका वैल्यू रख सकते हैं। स्मार्ट डायमेंशन में जाएंगे और इसका वैल्यू है टेन रेडियस, देख सकते हैं यहाँ पर टेन रेडियस इंटर, ओके। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसे ट्रिम करेंगे बाकी पार्ट्स को, जो पार्ट्स मुझे नहीं चाहिए। तो यहाँ पे ट्रिम एंटिटीज में जाएंगे, लाइन को ड्रैग करेंगे, ये ट्रिम हो जाएगा। मुझे ये पार्ट भी नहीं चाहिए, इसे ट्रिम करेंगे। और इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं सेम इस तरह का ये बन चुका है। अब हम क्या करेंगे, मिरर में जाएंगे। अब मिरर एंटिटीज है, इसके बाद सारे पार्ट को यहाँ पर हम सिलेक्ट करेंगे एक एक करके, जिसे मुझे मिरर कराना है। सिलेक्ट कर लिया है और किस एक्सिस के अलोंग मुझे मिरर कराना है यहाँ पे कॉपी करेंगे, क्योंकि मुझे दोनों साइड चाहिए इस एक्सिस के अलोंग। और यहाँ पर मिरर हो चुका है, यहाँ से ओके कर देंगे। यहाँ पर आप देखते हैं तो इसका डिस्टेंस, नीचे का ये डिस्टेंस, इस दोनों का डिस्टेंस यहाँ पर आप बयासी देख सकते हैं। इस दोनों का डिस्टेंस रखेंगे हम यहाँ से बयासी। और इसके बाद ये पार्ट, ये इस पार्ट को यहाँ से ट्रिम करेंगे, जो एक्स्ट्रा पार्ट है यहाँ पर।
फिर यहाँ पर इस दोनों का डायमेंशन अट्ठाईस है तो अट्ठाईस रखेंगे। इस लाइन और इस लाइन का वैल्यू अट्ठाईस मैंने रख दिया है। इसके बाद क्या करेंगे, इसका डायमेंशन देख रहा हूँ तो इसका डायमेंशन बयासी है। ओके, चेंज करना चाहते हैं तो चौरासी यहाँ पर चेंज करेंगे, इंटर, क्योंकि इसका डायमेंशन यहाँ पर देख सकते हैं चौरासी है, ये देख सकते हैं यहाँ पर चौरासी इसका डायमेंशन है। और अब हम क्या करेंगे, चौरासी डायमेंशन आप यहाँ पर देखेंगे, बाकी पार्ट्स को यहाँ से हम ट्रिम करेंगे। ये अनवांटेड पार्ट्स है, इसे मैंने ट्रिम कर दिया है। ये फाइनली हम लोगों का ये कंप्लीट हो चुका है। देखिए सभी यहाँ पर फुल्ली कंस्ट्रेंट है, ये आपको दिख रहा है अंडर कंस्ट्रेंट है। तो चलिए इसे भी हम फुल्ली कंस्ट्रेंट करने की कोशिश करते हैं। इसी तरह इसे करेंगे अब फुल्ली डिफाइन स्केच, इसे सिलेक्ट करेंगे, कैलकुलेट, फुल्ली डिफाइंड यहाँ पर फाइनली हो चुका है। देख सकते हैं जिस तरह का मेरा यहाँ पर स्केच, उस तरह से यहाँ पर स्केच कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर आप अगर इस सारे वैल्यू को आप यहाँ पर आप ऑफ करना चाहते हैं तो यहाँ पर ऑफ कर सकते हैं इस तरह से।